हेलो फ्रेंड्स, Chanakya Academy में आप सबका स्वागत है। उच्च शिक्षा के लिए देखिए, उच्च शिक्षा से संबंधित जो है एक नोटिस आया है आप सबके लिए, और किस संभाग के लिए है? दुर्ग संभाग के लिए। देखिए, दुर्ग संभाग के लिए शिक्षकों को उच्च शिक्षा के लिए, अगर आपकी शिक्षक भर्ती में होता है दुर्ग संभाग में, तो आप अगर उच्च शिक्षा लेना चाहते हैं तो उससे संबंधित जो है एक आदेश आया है। क्या है आदेश, देखते हैं। तो ये आदेश है दुर्ग संभाग के लिए, कार्यालय संयुक्त संचालय संचालक शिक्षा संभाग दुर्ग। ठीक है साथियों, देखिए विषय है यहाँ पर शिक्षकों की उच्च शिक्षा, शिक्षकों की उच्च शिक्षा से संबंधित जो है आदेश है। उच्च शिक्षा में सम्मिलित होने हेतु विभागीय अनुमति। देखिए, अगर आप जिस भी पद, जैसे कोई सहायक शिक्षक में है, अब उसको शिक्षक में जाने के लिए अगर वो कोई कोर्स करना चाहता है, ठीक है ना, तो उससे संबंधित जो है विभाग से अनुमति लेना पड़ता है। तो उसी से संबंधित जो है आदेश आया है कि आपको कब आदेश, कब जो है आवेदन करना है, तब जो है आपको अनुमति मिल पाएगा। तो वीडियो में बने रहिए, देखते हैं विस्तार से। देखिए फ्रेंड, प्रायः देखा गया है कि प्रायः क्या देखा गया है, समय समय पर जो है टीचर जो शिक्षक हैं उनका उच्च उच्च परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु विभागीय अनुमति का प्रस्ताव अनेकों बार, ठीक है। देखिए, कोई भी जो है अगर वो सहायक शिक्षक है तो वो शिक्षक बनना चाहेगा, और अगर वो शिक्षक है तो वो व्याख्याता के पद में जाना चाहता है। तो शिक्षक भी जो है प्राइवेट या ये कहें उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, तो उसी से संबंधित जो है अनुमति के लिए, या ये कहें कि हम उच्च शिक्षा प्राप्त करना है तो उसके लिए अनुमति लेना चाहते हैं, तो आवेदन करते हैं। ठीक है साथियों, तो उसी से संबंधित जो है क्या आया है, दिशा निर्देश। देखिए, छत्तीसगढ़ शिक्षा संहिता में उल्लेखित निर्देश अनुसार निम्नलिखित प्रक्रिया का पालन करना सुनिश्चित होना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहला पॉइंट क्या है, देखिए, शिक्षकों को उच्च परीक्षा में सम्मिलित होने की स्वीकृति सिर्फ उन्हीं विषयों में मिलेगी, उन्हीं विषयों की दी जाएगी जो उच्च शिक्षा के कार्य में सहायक हो। देखिए, अगर आप कोई अलग से कोई कोर्स करना चाहते हैं तो उसकी अनुमति आपको नहीं मिलेगी, लेकिन अगर आप अपने ही विषय में, अपने ही विषय से संबंधित जो है अध्ययन करना चाहते हैं तो आपको अनुमति मिल जाएगा। उसी तरह देखिए, दूसरा नंबर पॉइंट क्या है, देखिए, जिन शिक्षकों द्वारा 15 जुलाई को 3 वर्ष की सेवा पूर्ण कर ली गई हो, देखिए आपका 3 वर्ष का कार्यकाल भी पूर्ण हो जाना चाहिए, उसके बाद ही आपको अनुमति मिलेगा।
और कब तक होना चाहिए? तो 15 जुलाई 2023, यहाँ पर मेंशन नहीं है साथियों, ये जो है 15 जुलाई 2023 तक आपका तीन साल कंप्लीट होना चाहिए। और आगे देखिए क्या है, शिक्षकों के कार्य एवं आचरण संतोषप्रद होने चाहिए। देखिए आपका कार्य कैसा होना चाहिए, संतोषप्रद होना चाहिए। उसी तरह कार्यालय में किसी प्रकार का व्यवधान ना हो। आप उच्च शिक्षा प्राप्त करते हो, इससे कार्यालय में किसी तरह का व्यवधान नहीं होना चाहिए। अगर व्यवधान होता है तो आपको अनुमति नहीं मिलेगी। उसी तरह देखिए फिफ्थ नंबर पॉइंट क्या है, परीक्षा काल में अध्ययन हेतु कोई अतिरिक्त अवकाश न लिया जाए। आपको अपना परीक्षा दिलाने के लिए आपको अतिरिक्त अवकाश लेने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए। इस तरह का आपको कोर्स करना पड़ेगा। उसी तरह देखिए साथियों सिक्स नंबर पॉइंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है साथियों। देखिए क्या है, आपका 30 जुलाई से पहले आपको आवेदन करना है। आपको उच्च अधिकारी से अनुमति का जो आवेदन है उसको कब प्रस्तुत करना है, 30 जुलाई के पहले। देखिए साफ मेंशन है, शिक्षकों द्वारा अनुमति प्राप्त करने हेतु निर्धारित प्रारूप में आवेदन संबंधित अधिकारी को, जो आपके अधिकारी हैं उच्च अधिकारी, प्रतिवर्ष 30 जुलाई के पूर्व आपको प्रस्तुत करना है। 30 जुलाई के बाद अगर करोगे तो उस पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो इस बात को ध्यान रखिएगा साथियों, आपको 30 जुलाई के पहले आवेदन करना है। उसी तरह देखिए सातों नंबर पॉइंट क्या है, शिक्षक निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र अपने अपने संवरित अधिकारी को समय सीमा के पूर्व प्रस्तुत करेंगे। समय सीमा क्या है, तो 30 जुलाई के पूर्व। ठीक है फ्रेंड्स, 30 जुलाई के पूर्व आपको प्रस्तुत करना है। जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा आवेदन को 30 जुलाई के पूर्व। देखिए फ्रेंड्स, आपको डायरेक्ट भी अधिकारी को आवेदन नहीं करना है, आपको माध्यम के थ्रू सबसे पहले जिला शिक्षा अधिकारी को करना है। जिला शिक्षा अधिकारी को प्राप्त आवेदन को 30 जुलाई के पूर्व इस कार्यालय में प्रस्तुत करेंगे। जिला शिक्षा अधिकारी के पास अगर आवेदन करते हो, वो आवेदन आपका 30 जुलाई के पहले उच्च अधिकारी के पास पहुंच जाना चाहिए। शिक्षकों द्वारा सीधे इस कार्यालय में प्रस्तुत आवेदन पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। आपको अपने जिला शिक्षा अधिकारी के पास ही आवेदन करना है अगर आप सहायक शिक्षक हो तो। तो आपको क्रम वाइज चलना है। आप अपने जिला शिक्षा अधिकारी के पास आवेदन करेंगे, फिर वो आवेदन को आगे वो भेजेंगे उच्च अधिकारी के पास। तो कुछ इस तरह का आदेश है। और देखते हैं आगे। देखिए फ्रेंड्स, तो आपको जो है सीरीज़ वाइज चलना है। आप अपने जिला शिक्षा अधिकारी को आवेदन करेंगे, फिर वो जो है अपने उच्च अधिकारी के पास जो है उसको भेजेंगे। तो देखिए इस तरह का जानकारी आया है। तो शिक्षकों को का उच्च परीक्षा में बैठने हेतु अनुमति, विभागीय अनुमति का प्रस्ताव प्रस्तुत प्रस्तुत करेंगे। तो इसको ध्यान में रखिएगा साथियों। ये आवेदन आया है संयुक्त संचालक शिक्षा संभाग दुर्ग से, ठीक है। तो एक चीज़ और है, जब ये दुर्ग संभाग में अप्लाई हो सकता है तो इसी तरह का नियम जो है सभी संभाग में होगा। तो इसको जो है थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप लोग जो है अगर आपको उच्च शिक्षा चाहिए तो आप जो है 30 जुलाई के पहले आवेदन प्रस्तुत कर दें, चाहे आप कोई भी संभाग के हों।
ठीक है फ्रेंड्स, आप कोई भी संभाग के हों, आप 30 जुलाई के पहले जो है आवेदन कर लें, ताकि आपको जो है किसी तरह का प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। और ये नियम देखिए दुर्ग संभाग के लिए है, लेकिन लागू तो सभी जिला सभी संभाग में होगा, दुर्ग संभाग का है, लेकिन इसी तरह के नियम जो है हमको सभी संभाग में हो सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जानकारी आपको कैसे कैसे लगी कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।